हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर एक बार फिर। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हम सबसे पहले आपके लिए लेके आते रहें। तो अगर आप भी एक अच्छे peanut butter की तलाश में हैं तो मैंने अभी अभी अमेज़न से एक प्रोडक्ट मंगवाया है। अमेज़न से मैंने पिंटोला का peanut butter मंगवाया है जो बिल्कुल ऑर्गेनिक है। तो उसकी अनबॉक्सिंग मैं आपके लिए करने वाला हूँ, साथ ही साथ आपको दिखाऊंगा एक्चुअल प्रोडक्ट कैसा है। तो ज्यादा समय न लेते हुए चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो चलिए इस बॉक्स को अभी ओपन करते हैं। पैकिंग अमेज़न की अच्छी है, काफी अच्छे से उन्होंने पैक किया है। हालांकि थोड़ा सा ये जो बॉक्स है दब गया है, लेकिन उससे ज्यादा कुछ फर्क नहीं पड़ता है। तो अभी ये मैंने बॉक्स ओपन कर लिया है। तो जैसे ही मैं इस बॉक्स को ओपन करता हूँ, आप देखेंगे अंदर जो प्रोडक्ट है मुझे नजर आ जाता है। तो यहाँ पे ऊपर प्रोडक्ट की ब्रांडिंग भी करी गई है पिंटोला। साथ ही साथ इसको बबल जो रैप होता है उसमें दिया गया है, क्योंकि ये जो इसका जार है शायद वो है तो ये प्लास्टिक का ही जार, लेकिन इसको बबल रैप में दिया गया। हो सकता है किसी लंबी डेस्टिनेशन से आया हो, इसलिए इसकी प्रोटेक्शन का पूरा ध्यान रखा गया है। तो अब इस बबल पैक को काटते हैं और उसके बाद आपको दिखाता हूं मैं एक्चुअल प्रोडक्ट। तो अभी ये बबल पैक को मैंने अनरैप कर लिया है। तो अब आप देखेंगे कि एक्चुअल प्रोडक्ट कुछ इस तरीके से दिखता है। तो अगर मैं आपको ओवरऑल इसका जो बॉक्स दिखाऊं वो कुछ इस तरीके से, ये प्लास्टिक का बॉक्स है। और अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं ऊपर, जैसा मैंने आपको पहले भी दिखाया, पिंटोला की यहाँ पे ब्रांडिंग करी गई है। यहाँ पे बताया गया है ये peanut butter है पिंटोला का। साथ ही साथ इसके न्यूट्रिशनल फैक्ट की इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। अब इसमें इन्होंने ये बताया गया है कि हम पिंटोला को ही क्यों चूज करें, तो उसमें ये बताया गया है कि ये ऑलवेज फ्रेश है, प्रिसाइसली रोस्टेड नट्स, यानी कि इसमें जो भी बनाया गया है, जिस ये रोस्टेड नट्स से इसको बनाया गया है, और रिस्पॉन्सिबली सोर्स्ड इंग्रेडिएंट्स, यानी कि इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज करे गए हैं बहुत ही अच्छे तरीके से उनको यूज किया गया है। अगर मैं इसकी आपको थोड़ी सी और इंफॉर्मेशन बताऊं, ये हाई इन प्रोटीन है, डाइटरी फाइबर का एक अच्छा सोर्स है, गुड फॉर your heart, यानी कि आपके हार्ट के लिए बहुत ही अच्छा है। साथ ही साथ helps weight management, weight management में भी आपकी मदद करता है। साथ ही साथ कंटेन हेल्दी फैट्स, यानी इसमें जो भी फैट्स होते हैं वो पूरे के पूरे हेल्दी फैट्स इसमें पाए जाते हैं। अगर इंग्रेडिएंट्स की बात करूं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जब भी आप किसी भी peanut butter को ले यहाँ पे देखें कि वो स्वीटेंड तो नहीं है या उसमें और किसी दूसरी तरीके के प्रिजर्वेटिव्स या दूसरे इंग्रेडिएंट्स तो नहीं मिलाए गए हैं। तो अगर मैं इसमें आपको दिखाऊं, यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि 100% रोस्टेड पीनट से बनाया गया है, यानी कि इसमें और दूसरा कोई भी इंग्रेडिएंट नहीं है, यानी कि बहुत ही हेल्दी ये peanut butter आपके लिए होने वाला है। साथ ही साथ अगर इसमें कुछ इंस्ट्रक्शंस भी दी गई हैं, यहाँ ये इंस्ट्रक्शंस आप पढ़ सकते हैं कि इसमें ये बताया गया है कि इसको manufactured in facility that also process other nuts, यानी कि इसको उस फैसिलिटी में तैयार किया गया है जहां पे दूसरे नट्स को भी तैयार किया जाता है। इसमें यह भी बताया गया है इसको कूल एंड ड्राई प्लेस में आपको रखना है और refrigerate after opening to preserve freshness, यानी कि इसको आपको रेफ्रिजरेट करना है इसकी फ्रेशनेस को बनाए रखने के लिए। पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। और इसके साथ साथ यहाँ पे ये बताया गया है कि कौन सी कंपनी इसको मैन्युफैक्चर कर रही है, कौन सी कंपनी इसको मार्केटेड कर रही है। तो यहाँ पे उसका नाम दिया गया है Das food tech private limited. और इसके साथ अगर मैं आपको ये बताऊं तो आप इसमें ये भी बताया गया है कि कैसे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये बताया गया है कि इसको हेल्दी स्नैक के रूप में आप ले सकते हैं, apply P8 on Pintola brown rice में आप यूज कर सकते हैं, केक्स में यूज कर सकते हैं और फ्रेश जो आपके फ्रूट्स होते हैं उनके ऊपर टॉपिंग के रूप में भी आप इनको यूज कर सकते हैं। अब इसमें ये भी बताया गया कि आप इसको दूध के साथ भी ले सकते हैं। इसमें बताया गया है कि 250 मिलीलीटर दूध के साथ आप 2 टेबल स्पून पिंटोला बटर की ले सकते हैं और उसमें कुछ हनी भी मिला सकते हैं अपने शेक्स के साथ, और जिससे कि शेक जो उसके बाद उसको अच्छे से आपको शेक करना है जिससे कि जो पूरा का पूरा जो लिक्विड है बिल्कुल आपका स्मूथ हो जाए। तो कुछ इस तरीके से इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। प्राइस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे 199 रुपीज इसका प्राइस बताया गया है। अगर आप ऑनलाइन सेल में लेते हैं तो शायद आपको थोड़ा और सस्ता भी पड़ जाए। इसके साथ साथ अगर थोड़ी सी और इन्फॉर्मेशन मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट दी गई है 21 मई 2020 को इसको बनाया गया है। नेट वेट की इन्फॉर्मेशन दी गई है, 350 ग्राम इसका नेट वेट है और बहुत ही हेल्दी प्रोडक्ट है। अगर न्यूट्रिशन फैक्ट्स की आप बात करें तो यहाँ पे सारे के सारे इसके न्यूट्रिशन फैक्ट दिए गए हैं। डेयरी दिया गया है, इसमें टोटल शुगर का बताया गया है कितने इसके अंदर है, टोटल फैट के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है, कोलेस्ट्रॉल के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है। तो पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको दी गई है। और ये था इसका कुछ आउटर बॉक्स। अगर नीचे की तरफ भी दिखाऊं तो यहाँ पे भी आपको पिंटोला की जो है वो ब्रांडिंग की गई है। तो अब चलिए इसको एक बारी मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ कि अंदर से peanut butter दिखता कैसा है। तो यहाँ से मैंने इसको अभी ओपन किया तो आप देखेंगे ये यहाँ से भी सील्ड है, तो यहाँ पे भी पिंटोला की सीलिंग दी गई है। एक बारी मैं सील को हटाने की कोशिश करता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने इसका बॉक्स ओपन कर लिया है और अभी ये मुझे लिक्विड फॉर्म में दिख रहा है क्योंकि ये अभी अभी थोड़ी देर पहले ही अमेज़न से मेरे पास आया था और यहाँ पे समर्स का सीजन चल रहा है, इसलिए इसकी जो टेंडेंसी है थोड़ी सी लिक्विड हो गई है। जैसा कि नॉर्मल बटर में भी होता है, अगर हम कोई अमूल का बटर या दूसरा बटर भी लेते हैं मार्केट से तो उसमें भी क्या होता है, अगर गर्मियों में आप उसको बाहर रखते हैं तो वो जो होता है वो लिक्विड में चेंज हो जाता है। तो इसमें भी थोड़ा सा यही है कि ये अभी लिक्विड हो गया, लेकिन अगर आपको इसको क्रीमी स्टोन में देखना है तो आपको इसमें इसको रेफ्रिजरेट करना होगा। तो अभी मैं आपको एक बार थोड़ा सा इसको दिखा देता हूँ कि कैसा होता है। आप यहाँ पे देखेंगे कि मैं आपको इसको थोड़ा सा ऊपर करके भी दिखाता हूँ। तो इसमें आप देखेंगे कि क्रंची हो, इसलिए क्रंची है क्योंकि इसमें थोड़े थोड़े छोटे जो मूंगफली के जो पीसेस हैं, जो पीनट्स हैं, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस स्पून के अंदर आपको नजर आ रहे हैं। इसीलिए बिल्कुल प्लेन ना हो के काफी क्रंची आपको इसका टेस्ट आएगा। तो चाहे आप इसको अपने स्मूदीज में मिलाएं, चाहे आप इसको अपने ब्रेड पे लगा के खाएं, पराठे पे लगा के खाएं, किसी भी चीज में लगा के खाएं, आपको काफी क्रंची इसका टेस्ट आने वाला है। और मैंने इसको टेस्ट किया है तो ये अनस्वीटेंड है, यानी कि इसमें किसी भी तरीके की कोई मिलावट नहीं की गई है, यानी कि इसमें आपको कोई भी एडिड शुगर नहीं मिलेगी। अगर आप हेल्थ फ्रीक हैं, अपनी हेल्थ का बहुत ध्यान रखते हैं और शुगर को कट ऑफ कर रहे हैं, तो उस केस में भी आप इस peanut butter को अप्लाई कर सकते हैं अपनी खाने की चीजों में, जिससे कि आपको टेस्ट का टेस्ट रहेगा, अच्छा प्रोटीन भी मिलेगा और साथ ही आपको किसी भी तरीके की कोई स्वीटेंड या कोई भी एडेड शुगर उसमें नहीं मिलेगी, जो कि आपको आगे weight loss में काफी मदद करती है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से इसको मैंने आपको ओपन करके दिखाया और बार बार मैं आपसे यही कह रहा हूं कि अगर आप भी इसको मंगवाएं और अगर समर में मंगवाएं तो सबसे पहले आप इसको रेफ्रिजरेट कर दें ताकि इसकी जो टोन हो, जैसे नॉर्मल पीनट बटर्स होते हैं क्रीमिश, वैसी क्रीमिश ये हो जाए, थोड़ा सा थिक हो जाए, क्रीमिश हो जाए। तो आपके मन में अगर इस peanut butter को लेकर कोई सवाल है, आप मेरे कमेंट सेक्शन पर जाकर मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आप भी एक अच्छा हेल्दी लाइफस्टाइल चाहते हैं, एक अच्छा हेल्दी फूड चाहते हैं, तो आप इस peanut butter को अपने स्मूदीज में, अपने खाने की चीजों में लगा के खा सकते हैं, क्योंकि अनस्वीटेंड है, अच्छा है, ब्रांड की बहुत अच्छी वैल्यू है। पिंटोला अपने आप में एक बहुत अच्छा ब्रांड है, बहुत अच्छे प्रोडक्ट्स बनाता है और किसी भी तरीके की इसमें दूसरे प्रिजर्वेटिव या दूसरे एडिड कोई चीजें मिलाई नहीं गई हैं, इसलिए एकदम बिल्कुल हेल्दी है। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। हमारे वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस हम सबसे पहले आपके लिए लेके आएं।